Hey guys, welcome to the sixth lecture of the chapter Animal Kingdom. I am Harishu Kumar और इस लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं circulatory system and embryonic development के बारे में। तो चलो ये लेक्चर शुरू करते हैं। देखिए, Basis of classification में हम Circulatory System पढ़ रहे हैं कि Circulatory System के बेसिस पे किस तरीके से फाइलम को क्लासिफाई किया गया। ठीक है, सुनिएगा। Circulatory System दो तरह के होते हैं, it is of two types. एक हो गया ओपन Circulatory System और एक हो गया क्लोज्ड Circulatory System. पहले ओपन टाइप पढ़ते हैं। ओपन टाइप Circulatory System में क्या होता है, देखिए, in which the blood is pumped out of the heart. ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनमें जो खून है वो हार्ट से पंप होता है और सीधा डायरेक्टली सेल एंड टिश्यू के पास पहुंच जाता है और सेल और टिश्यू उस खून में नहा लेते हैं, बेथड। ठीक है, तो यानी कि हार्ट से ब्लड निकला और डायरेक्ट सेल एंड टिश्यू के कांटेक्ट में चला गया, सेल और टिश्यू, ठीक है, ओपन स्पेस है और कैविटी है, यहाँ पे इसे ब्लड प्रेजेंट है और ये जो सेल्स है या, या, या फिर अगर उस ऑर्गेनिज्म में टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन है तो उस टिश्यू के डायरेक्ट कांटेक्ट में ब्लड आ जाता है। किसी भी तरह की यहाँ पे किसी भी तरह की कोई ब्लड वेसल्स की प्रेजेंस नहीं होती, आर्टरी, वेन, कैपिलरी ये सब नहीं होते ओपन टाइप Circulatory System में। खून दिल से जाता है सीधा टिश्यू और सेल्स के पास, टिश्यू और सेल डायरेक्ट कांटेक्ट में होते हैं, बेथड, नहा लेते हैं खून में। ठीक है, तो ऐसे Circulatory System को हम कहेंगे ओपन टाइप। ये हमें देखने को मिलेगा आर्थ्रोपोडा में, मोलस्क में यानी कि मोलस्का में, इकाइनोडर्मेटा में, हेमिकॉर्डेटा में और कुछ लोअर कॉर्डेट्स में जैसे कि ट्यूनिकेट्स। ठीक है, ट्यूनिकेट्स क्या है, कुछ लोअर कॉर्डेट्स है, उनमें आपको ओपन टाइप Circulatory System देखने को मिलेगा। अब हम ओपन टाइप पढ़ लिए, अब नेक्स्ट स्लाइड में हम पढ़ेंगे close type circulatory system. Close type circulatory system में क्या है देखिए, in which the blood is circulated through a series of vessels. ठीक है, ब्लड वेसल्स प्रेजेंट है ऑफ वैरिंग डायमीटर, जिनका डायमीटर वैरी कर सकता है, किसी ब्लड वेसल का डायमीटर ज़्यादा होगा, किसी का कम होगा। ठीक है, और ब्लड वेसल्स जैसे कि arteries, veins and blood capillaries. तो इस बार देखो दिल से खून निकला और वो सीधा सेल और टिश्यू के कांटेक्ट में नहीं चला गया, ये खून आर्टरी से होकर गया, ठीक है, फिर कैपिलरीज में गया और फिर टिश्यू जो हमारे सेल्स है और टिश्यू है उनको ये ब्लड, मतलब टिश्यू और सेल जो है ये इन ब्लड को रिसीव किए, ठीक है, और वे-, वेन से होते हुए फिर ये ब्लड कहाँ चला गया, हार्ट के पास। तो एक पूरा का पूरा यहाँ देखो क्या लिखा है मैंने, क्लोज नेटवर्क है ब्लड वेसल्स का, एक क्लोज नेटवर्क है।
ठीक है, एक blood vessel, artery, capillary, vein present है। सेल और टिश्यू जो है यहाँ पे ये खून की नदियों में नहीं नहा रहे हैं, ठीक है, डायरेक्ट ब्लड और डायरेक्ट ब्लड के कांटेक्ट में सेल या टिश्यू नहीं है। यहाँ पे एक क्लोज्ड टाइप Circulatory System है इन एनिमल्स में, ठीक है, एक क्लोज्ड नेटवर्क है ब्लड वेसल्स का, आर्टरी है, कैपिलरी है, वेन्स है, ठीक है, तो इन्हें हम कहते हैं क्लोज टाइप Circulatory System. ये आपको कौन से फाइलम में देखने को मिलेंगे? एनिलीडा में, मोस्ट ऑफ द कॉर्डेट्स में, ज़्यादातर कॉर्डेट्स में, एंड सेफेलोपॉड मोलस्क में, ठीक है, मोलस्का का भी एक टाइप है सेफेलोपोड मोलस्का, उनमें आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो chordates, most of the chordates में देखने को मिलेंगे। ऑलराइट, तो ये जो क्लोज टाइप Circulatory System है ना, ये एडवांस्ड होता है, एडवांस्ड फाइलम में, एडवांस्ड एनिमल में आपको देखने को मिलेगा एक तरीके से क्लोज टाइप Circulatory System, ठीक है। एडवांस्ड होता है, ओपन टाइप से ज़्यादा एडवांस्ड होता है क्लोज टाइप, क्योंकि यहाँ पे एक क्लोज्ड अच्छा खासा नेटवर्क है ब्लड वेसल्स का, जैसे artery, veins and blood capillaries का। तो यहाँ पे हमने Circulatory System देखा। अब moving on to the next slide, हम बात करते हैं Embryonic Development की। अब बात करते हैं Embryonic Development में। देखिए, Embryonic Development एक ऑर्गेनिज्म में किस तरीके से हुआ है उसके बेसिस पे दो तरह के ऑर्गेनिज्म होते हैं, प्रोटोस्टोमिएट्स एंड ड्यूटेरोस्टोमिएट्स। ध्यान से सुनिएगा, मैं आपको एक बात बताने जा रहा हूँ। Embryonic Development आप आगे जाके पढ़ोगे, Embryonic Development जब एम्ब्रायो का डेवलपमेंट हो रहा होता है तो बहुत सारी स्टेजेस आती है, एम्ब्रायनिक स्टेजेस, ठीक है। जैसे कि आपका हो गया आ, क्या कहते हैं उसको, मोरुला, ब्लास्टुला, गैस्ट्रुला, ये सब क्या है, एम्ब्रायनिक स्टेजेस है, ठीक है। जब एम्ब्रायो का डेवलपमेंट हो रहा होता है तो बहुत सारी स्टेजेस आती है, ठीक है। मोरुला हो गया, ब्लास्टुला हो गया, गैस्ट्रुला हो गया, ठीक है। तो गैस्ट्रुला स्टेज के समय ये देखो, यहाँ पे आपको गैस्ट्रुला दिख रहा है। गैस्ट्रुला स्टेज में यहाँ से एक एक ऐसा डिप्रेशन बनना शुरू होता है, ठीक है, एक गड्ढा बोलो, डिप्रेशन बनना शुरू होता है गैस्ट्रुला स्टेज के टाइम पे। ये जो गैस्ट्रुला है इसमें ऐसा एक गड्ढा बनना शुरू हुआ, ठीक है, ये आगे जाके गट बनाएगा। एम्ब्रायो का डेवलपमेंट चल रहा है ना, Embryonic Development चल रहा है, तो ये जो गैस्ट्रुला में ऐसे डिप्रेशन आएगा, एक गड्ढा बनना शुरू होगा और ये आगे जाके गट बनाएगा। और ये जो यहाँ पे जो ओपनिंग है ना, जो गैस्ट्रुला में जो डिप्रेशन आया है, इसकी जो ओपनिंग है, ये जो ओपनिंग है, ठीक है, ये ओपनिंग, इसे हम कहते हैं ब्लास्टोपोर। क्या कहते हैं? ब्लास्टोपोर। तो अगर Embryonic Development के समय इस ब्लास्टोपोर से पहले माउथ बना, ठीक है, ब्लास्टोपोर बिकम्स माउथ, तो ऐसे ऑर्गेनिज्म, ऐसे एनिमल, सॉरी ऐसे animal, animal is a better word, ठीक है, ऐसे एनिमल को हम कहेंगे प्रोटोस्टोमिएट्स एनिमल, क्योंकि हम यहाँ Animal Kingdom पढ़ रहे हैं तो ऑर्गेनिज्म मतलब ऑर्गेनिज्म में तो भाई प्लांट, एनिमल, माइक्रो ऑर्गेनिज्म सब आ गया, तो ऑर्गेनिज्म बोलने से अच्छा हम एनिमल बोले तो ज़्यादा करेक्ट है हमारे लिए, ठीक है। तो ऐसे एनिमल जिसमें Embryonic Development के समय ये जो गैस्ट्रुला का ये जो ओपनिंग है यहाँ पे, जो ब्लास्टोपोर है ये अगर माउथ बनाए पहले, तो ऐसे एनिमल को हम कहेंगे प्रोटोस्टोमिएट एनिमल, ठीक है। तो animal in which mouth is formed first. देखो इसका और भी अच्छा डेफिनेशन है, animal in which mouth is formed from blastopore, animals in which blastopore forms the mouth, ठीक है। तो Embryonic Development के समय अगर ये जो ब्लास्टोपोर है ये माउथ बनाए पहले, तो ऐसे एनिमल को हम कहेंगे protostomiate animal, animals in which mouth is formed first, ठीक है। ब्लास्टोपोर जो है माउथ बनाया। अब ऐसे ऑर्गेनिजम्स, सॉरी ऐसे एनिमल्स, मैं ही बोलता हूँ, मैं ही गड़बड़ कर देता हूँ, ऐसे एनिमल्स, ऐसे एनिमल्स जिनमें ये जो ब्लास्टोपोर है ये आगे जाके एनस बनाए, ब्लास्टोपोर बिकम्स एनस, तो ऐसे एनिमल को हम कहेंगे deuterostomiate animals, animals in which anus is formed earlier, anus is earlier than mouth, ठीक है, in which anus is formed earlier, यहाँ पे फॉर्म्ड होगा, is formed earlier than mouth, यानी कि ब्लास्टोपोर जो है ये एनस बना रहा है। तो अगर ब्लास्टोपोर माउथ बना रहा है तो प्रोटोस्टोमिएट, अगर ब्लास्टोपोर एनस बना रहा है तो ड्यूटेरोस्टोमिएट। याद रखिएगा ड्यूटेरोस्टोमिएट जो है ये एक एडवांस्ड फीचर है, ठीक है, एडवांस्ड फीचर है, एडवांस्ड फीचर है, एडवांस्ड एनिमल में आपको देखने को मिलेगा, एडवांस्ड फीचर है, ठीक। तो प्रोटोस्टोमिएट एनिमल का एग्जाम्पल हो गया प्लेटीहेलमिन्थीस से लेके मोलस्का फाइलम तक, ठीक है, जितने भी फाइलम है प्लेटीहेलमिन्थीस टू मोलस्का, वो सब में, वो सब एनिमल, उनमें जो एनिमल्स है वो कैसे होंगे, प्रोटोस्टोमिएट होंगे इन सब फाइलम्स के एनिमल्स, ठीक है। और बात करें ड्यूटेरोस्टोमिएट्स की तो इकाइनोडर्मेटा, हेमिकॉर्डेटा एंड कॉर्डेटा, इन फाइलम्स के जो एनिमल्स है इनमें आपको कैसा Embryonic Development देखने को मिलेगा, ड्यूटेरोस्टोमिएट टाइप, ठीक है। एनिमल्स जो होंगे ये ड्यूटेरोस्टोमिएट होंगे, ब्लास्टोपोर जो है वो एनस बनाएगा। ऑलराइट, तो यहाँ पे हमने Basis of classification में जो हमारा circulatory system and embryonic development था वो भी हमने कंप्लीट कर लिया। तो हमारा पूरा का पूरा Basis of classification यहाँ पे पूरा हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इस लेक्चर को ख़त्म करता हूँ, मिलता हूँ मैं आपसे Animal Kingdom के अगले लेक्चर में। तब तक के लिए bye, thank you, take care.